नमस्कार, बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ आशुतुष चत्रवेदी शेर्शेर रिपोर्टर देखेंगे, उसके पहले बड़ी खबर आ रही है, उस पर नज़र डालेंगे और आपको बता दे गिरफतार पारसमल लोड़ा ने पूछ ताच में कई बड़े खुलासे किये हैं और इसके बाद कई बड़े नामों के साबने आने की उमीद है 22 दिसंबर को E.D. ने लोड़ा को गिरफतार किया था, जो साथ दिनों की हिरासत में है आरोपे की रोहिट टंडन और शेखर रेड़ी के काले धन को सफेद करने में पारसमल लोड़ा ने मदद की थी अब लोड़ा से मिली जानकारी के बाद जल्दी कुछ और गिरफतारियां हो सकती है दिल्ली में रोहिट टंडन के फर्म से साथे तेरा करूर रुपे बरामद हुए थी तो गिरफतार पारसमल लोड़ा ने पूछ ताच में कई बड़े खुलासे किये हैं इसके बाद कई बड़े नामों के सामने आने की उमीद है आपको बता दे 22 दिसंबर को एडी ने लोड़ा को गिरफतार किया था जो साथ दिनों की हिरासत में है और इन पर आरूप है कि रोहिट टंडन और शेकर रेड़ी के काले धन को सफेद करने में पारसमल लोड़ा ने मदद की थी अब लोड़ा से मिली जानकारी के बाद जल्दी कुछ और गिरफतारियां हो सकती हैं आपको ध्यान होगा दिल्ली में रोहिट टंडन के फर्म से 13.5 करोड रुपे परामद हुए थे तो पारसमल लोड़ा ने पूछताच में कई बड़े खुलासे किये हैं अब मुनासिब है कि कुछ और बड़े नाम सामने आए 22 दिसंबर को ईडी ने लोड़ा को गिरफतार किया था और 7 दिनों की हिरासत में पारसमल लोड़ा रोई टंडन और शेकर रेड़ी के काले धन को सफेद करने में पारसमल लोड़ा ने मदद की थी लोड़ा से मिली जानकारी के बाद जल्द ही कुछ और गिरफतारियां हो सकती हैं दिल्ली में रोई टंडन के फर्म से 13.5 करोड रुपे बरामद हुए थे जीतेंदर शर्मा हमारे साथ हमारे समधा था जोड़ चुके हैं जीतेंदर क्या कुछ खुलासे हुए हैं आपके पास क्या इंपूर से क्या जानकारी मिल रही हैं ये पासल मोडा से एडी लगातार पूस्ताज कर रही है और अब तक पूस्ताज में काफी एहम खुलासे हुए हैं और काफी बड़े लोगों के पैसे क्या लेंदेन किया गया है हाला कि अभी खुल कर नहीं बताया है कि कौन कौन लोग वो शामिल हैं लेकिन इसमें काफी जो नामी ग्रामी लोग हैं वो इस हवाला कारोबार में शामिल थे और जिनका पैसा सफिर करने में पारसमन लोडा लगा हुआ था और हो सकता है कि आने वाले कुस तिनों में ही जल्द ही कुछ और गर्फतारिया हो सकती है रोहिट टंडन से लगाता पूर्साज की जा रही है टी एंटी लॉफ हम के वो मालिक हैं उनका करीब साड़े तेरा करोड रुपिया जो उनके पास से बरामाद हुआ था वो भी पारसमन लोडा उनको ब्लैक पनी को वाइट करने में लगे हुए थे और बताया जा रहा है कि जल्द ही इसमें कुछ और ग्रफ्तारिया होंगी जिसमें बड़े नाम स्यामिल है बहुत शुक्रे जीतिंद्र आपका इस चानकारी के लिए